बहुत समय पहले की बात है, रामगढ़ नामक गांव से एक नदी बहती थी, जहां पर एक jalpari हर रोज पानी से निकलकर कुछ देर के लिए बाहर आती थी। वह बाहर की दुनिया के बारे में जानना चाहती थी। हर रोज की तरह jalpari पानी में से बाहर आई हुई थी, तभी दो चोर उसी तरफ चले आ रहे थे। तभी उन दोनों चोरों की नज़र उस jalpari पर पड़ी और उनके मन में विचार आया कि इसे पकड़ा जाए। उन दोनों चोरों में से पहला चोर बोला कि क्यों न इस jalpari को पकड़कर बाजार में बेच दे, जिससे हमें अच्छे दाम मिलेंगे। तभी दूसरा चोर बोला, हाँ क्यों नहीं। इससे पहले कि चोर उसे पकड़ पाते वह पानी के अंदर चली गई। इस बार चोर के हाथ कुछ भी नहीं लगा। उन दोनों चोर ने एक योजना बनाई जिससे कल वो उसे पकड़ लेंगे। उन्होंने एक बहुत बड़ा जाल खरीद लिया जिससे उस jalpari को पकड़ा जा सके। अगले दिन दोनों चोर वहां पहुंच गए। कुछ देर बीतने के बाद वहां पर एक मछली पकड़ने वाला लड़का आया और उसने वहां पर दोनों चोर को देखा और पूछा कि आप भी यहां पर मछली पकड़ने आए हैं। दोनों चोरों ने उस लड़के से कहा कि यहाँ से चले जाओ और कहीं पर जाकर मछली पकड़ो, यहाँ हम दोनों पकड़ रहे हैं। लड़के ने कहा कि यह किनारा तो बहुत बड़ा है, आप इधर पकड़ लो, मैं वहां चला जाता हूँ। पर चोर ने उनकी बात नहीं मानी और लड़के को कहा कि आराम से चले जाओ, नहीं तो तुम्हारी पिटाई होगी। लड़के को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वह ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हैं। लड़का कुछ दूरी पर जाकर छिप गया और देखने लगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है। लड़के ने देखा कि एक jalpari पानी से बाहर आई और बैठ गई। लड़के ने पहली बार jalpari को देखा था। दोनों चोरों ने उस पर जाल फेंका और jalpari जाल में फंस गई और कहने लगी कि मुझे छोड़ दो। पर दोनों चोरों ने कहा कि तुम्हें बेचकर बहुत अच्छे पैसे मिल जाएंगे, तुम्हें हम दोनों नहीं छोड़ेंगे। लड़का दूर खड़ा यह सब देख रहा था। दोनों ने जाल पकड़ा और चलने लगे। तभी लड़का भी वहां पर आ गया। एक चोर ने कहा कि तुम इस लड़के को देखो, मैं jalpari को देखता हूँ। लड़के ने एक बड़ा सा डंडा उठा लिया और एक चोर की खूब पिटाई की। जब दूसरे चोर ने देखा कि उसके साथी की पिटाई हो रही है तो वो भी उसे बचाने के लिए वहां पर आ गया और उस लड़के को पकड़ने लगे। उधर jalpari भी अब आज़ाद हो गई थी और पानी के अंदर चली गई। दोनों चोर उस लड़के की पिटाई कर रहे थे। तभी समुद्र में से एक मगरमच्छ आ गया। उसे देखकर दोनों चोर वहां से भाग गए। उस मगरमच्छ को उस jalpari ने भेजा था। इस तरह उस लड़के की जान बच गई और हर रोज की तरह jalpari उस लड़के से मिलने किनारे पर आती थी। धीरे धीरे दोनों में दोस्ती बढ़ गई और दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए। कहानी से सीख, हमेशा जरूरतमंद की मदद करनी चाहिए।